दिनभर कांपते ही रहे लोग, धूप में भी नहीं मिली राहत। नई दिल्ली क्रिसमस के दिन राजधानी के लोग पूरे दिन ठंड से कपकपाते रहे। धूप में भी लोगों को बर्फीली हवाओं की वजह से ठंड से राहत नहीं मिली। इसकी वजह से काफी लोगों ने संडे घर पर ही रहकर बिताना पसंद किया। इस सीजन में पहली बार राजधानी में दिन में गंभीर शीतलहर की स्थिति कुछ जगहों पर बनी रही। कई जगहों पर अधिकतम तापमान 15 डिग्री से भी नीचे रहा, वहीं न्यूनतम तापमान भी कुछ जगहों पर तीन डिग्री के आसपास बना रहा। सोमवार को भी ऐसे हालातों से राहत की उम्मीद नहीं दिख रही है। शीतलहर का येलो अलर्ट जारी किया गया है। मंगलवार से ठंड से मामूली राहत मिलने की उम्मीद है। दिन में भी राजधानी के कई हिस्सों में लोग सर्दी से बचने के लिए अलाव जलाते नजर आए। रविवार को राजधानी का अधिकतम और न्यूनतम तापमान में एकदम से बड़ी गिरावट दर्ज की गई। न्यूनतम तापमान चार डिग्री के आसपास नीचे गया। रविवार को अधिकतम तापमान सोलह दशमलव दो डिग्री दर्ज किया गया। ये सामान्य से पाँच डिग्री कम है। वहीं न्यूनतम तापमान पाँच दशमलव तीन डिग्री दर्ज किया। आज भी राहत की उम्मीद कम, कल से मामूली राहत की संभावना। कई जगहों पर दिन में गंभीर शीतलहर, हवा में नमी का स्तर उनसठ से सत्तानवे प्रतिशत रही। मौसम विभाग के अनुसार पालम में अधिकतम तापमान चौदह दशमलव एक डिग्री, गुरुग्राम में पंद्रह डिग्री, गाजियाबाद में चौदह दशमलव पाँच डिग्री, जाफरपुर में तेरह दशमलव सात डिग्री, मंगेशपुर में तेरह दशमलव चार डिग्री, नजफगढ़ में पंद्रह दशमलव पाँच डिग्री, नोएडा में पंद्रह दशमलव छह डिग्री, मयूर विहार में पंद्रह डिग्री रहा। वहीं लोधी रोड का न्यूनतम तापमान पाँच डिग्री, आयानगर का महज तीन दशमलव पाँच डिग्री और गया। ये सामान्य से तीन डिग्री कम रहा। रिज का तीन डिग्री रहा। इस बार राजधानी में शीतलहर का प्रकोप देर से शुरू हुआ है। 2021 में 18 दिसंबर को पहली शीतलहर दर्ज की गई थी। उक्त दिन दिल्ली का तापमान 178 दर्ज किया गया था। आगे सोमवार को आसमान साफ रहेगा, घना कोहरा छाया रह सकता है। अधिकतम तापमान 19 और न्यूनतम तापमान 4 डिग्री के आसपास रह सकता है।